हेलो गाइस नमस्कार। तो यह है S twenty one F E Exynos वाला वेरिएंट और इसमें लेटेस्ट वन you six की अपडेट आ चुकी है और आज मैं करूंगा इसका एक complete detail depth review after One UI six update के बाद का कि भाई अभी फोन कैसे परफॉर्म कर रहा है। तो भाई देखो, आज है 25 दिसंबर 2023 और ये जो अपडेट थी S twenty one F Exynos में आई थी 20 दिसंबर 2023 को शाम को 6 बजे के आसपास और इसमें आपको मिल चुका था लेटेस्ट दिसंबर महीने का सिक्योरिटी पैच लेवल और यहाँ पे जो अपडेट की साइज थी वो थी टू पॉइंट की। तो लगभग पांच दिन कंप्लीट हो चुके हैं, 20 तारीख से लेकर 25 तारीख तक के मैं इसको बिल्कुल डिटेल में टेस्ट कर रहा हूँ, तभी यहाँ पे थोड़ा टाइम हुआ है वीडियो आने के लिए। तो जैसे मैंने S twenty one F E को अपडेट किया 20 दिसंबर 2023 शाम के टाइम में, तो उसके बाद से जैसे मैं देखा फोन ऑन हुआ तो फोन में थोड़ा लैग और जिटर्स यहाँ पे थोड़ा बढ़ चुका था, यानी कि यूआई थोड़ा सा यहाँ पे जिटरी हो चुका था। तो जब भी मैं फोन में एप्लीकेशन ओपन क्लोज कर रहा था या फिर स्क्रॉलिंग कर रहा था या फिर अगर मैं कुछ भी टास्क करूँ, लगभग 99% मुझे यहाँ पे यूआई में स्टटर, लैग और जिटर्स देखने मिल रहे थे। और स्टार्टिंग में लगभग सभी को फील हुआ होगा, लेकिन कुछ समय के बाद में यानी कि नेक्स्ट डे जब मैंने देखा इसको यूज किया तो लगभग यहाँ पे 80-90% यहाँ पे जो लैग था, स्टटर था, वो बिल्कुल यहाँ पे रिजॉल्व हो चुका था, यानी कि फोन के यूआई में भी स्मूथनेस अच्छी खासी आ चुकी थी। लेकिन फिर भी हल्के फुल्के लैग और स्टटर आपको देखने मिलते हैं एक्सिनोस वाले वेरिएंट के अंदर, because की वन यूआई थोड़ी हेवी स्क्रीन है और जो इसमें चिपसेट है एक्सिनोस 2100 वो पावरफुल तो है लेकिन इतना स्टेबल नहीं है, तो यहाँ पे आपको लैग और स्टटर देखने मिलते हैं। अगर आप इसे कंपेयर करते हो ट्रिपल एट वाले वेरिएंट से तो यहाँ पे आपको लैग स्टटर कम से कम देखने मिलता है, because की पावरफुल चिपसेट भी है और ये थोड़ा बेटर भी एक्सिनोस के मुकाबले में। कुल मिलाकर लगभग 4 से 5 दिन हो चुके हैं इसको यूज करते हुए, तो अभी यूआई बिल्कुल स्टेबल तो है, यानी कि बिल्कुल स्मूथनेस बनी हुई है। आप ओपन क्लोज करो, स्क्रॉलिंग करो, बिल्कुल सही से चलता था, लेकिन बीच बीच में आपको लैग स्टटर तो देखने मिलते हैं, थोड़े बहुत तो आपको देखने मिलने ही वाले एक्सिनोस वाले वेरिएंट के अंदर। वैसे ट्रिपल एट में भी आपको कभी कभार लैग जिटर्स देखने मिलते हैं, लेकिन वो कम है कंपेयर टू एक्सिनोस वाले वेरिएंट के मुकाबले में। और अभी जो इसमें अपडेट आई है वो एंड्रॉइड 14 की आई है वन you six के साथ में। अब ये जो इसकी अपडेट है वो सेकंड अपडेट है, इसमें आपको और दो अपडेट देखने मिलेगी, यानी कि एंड्रॉइड 15 और 16। इसकी जो 16 अपडेट है वो लास्ट रहेगी एंड्रॉइड 16 के साथ में, क्योंकि ये फोन एंड्रॉइड 12 के ऊपर आउट ऑफ the box आया था, एंड्रॉइड 13 इसमें मिल चुके हैं, 14 पे भी मिल चुके हैं और 15 और 16 आपको यहाँ पे मिलना बाकी है। और वन you six के बाद मैंने इसमें सीपीयू थ्रोटलिंग टेस्ट भी किया था 15 मिनट के आसपास, बिल्कुल डिफॉल्ट सेटिंग पे। तो आप यहाँ पे ग्राफ देख सकते हो कि यहाँ पे अनस्टेबल ग्राफ, यानी कि इतना स्टेबल नहीं, यानी कि थ्रोटल अच्छा खासा हुआ है। तो वन you six के बाद ये फोन इतना स्टेबल या फिर ऑप्टिमाइज हुआ नहीं या फिर किया नहीं है, तो यहाँ पे अब भी ये थ्रोटल करता है, यानी कि आप थोड़ा हेवी टास्क करते हो यानी गेमिंग वगैरह, तो गर्म होने के बाद में ज्यादा थ्रोटल कर देता है। और बात हम करें हीटिंग की, तो यहाँ पे कुछ सोल्यूशन निकला है या फिर नहीं निकला। तो भाई देखो, ये फोन में एक्सिनोस का चिपसेट है, तो अगर आप थोड़ा हेवी टास्क करोगे तो डेफिनेटली गर्म तो होता है। अभी सर्दियों का मौसम है तो आपको इतना ज्यादा फील नहीं होगा, लेकिन गर्मियों के मौसम में फिर आपको थोड़ा बहुत हल्के फुल्के हेवी टास्क में ये गर्मी थोड़ी ज्यादा फील हो सकती है। मेनली अगर आप कैमरा यूज करते हो थोड़े हेवी सेटिंग के ऊपर या फिर लॉन्ग टर्म के लिए, तो वहां पे थोड़ा ये हॉट ज्यादा हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की, यानी गेमिंग वगैरह की बात हम करें तो मैंने अपडेट के बाद इसको लगभग 4 से 5 दिन यूज किया, तो मैंने इसमें असफाल्ट 8, 9 या फिर सीओडी वगैरह प्ले किया, तो मैंने देखा कि गेमिंग अभी थोड़ी अच्छी खासी हो जा रही है, एफपीएस भी थोड़े बेटर मिल रहे हैं, फोन में हीटिंग इशू कम हो चुका है गेमिंग के टाइम पे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अपडेट के बाद में सैमसंग ने यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन किया है गेमिंग के लिए, एक्चुअल में ये जो हो रहा है ठंडी के मौसम के वजह से हो रहा है, ठंडी अभी थोड़ी पीक पे आ चुकी है, तो इसलिए अगर आप कोई हेवी टास्क करते हो यानी गेमिंग वगैरह करते हो तो आपके फ़ोन में हीटिंग इतनी जल्दी होती नहीं है, यानी कि तापमान इतनी जल्दी राइज होता नहीं है। और तापमान जल्दी नहीं बढ़ेगा तो फोन में थ्रोटलिंग नहीं आएगी और फोन थ्रोटल नहीं करेगा तो एफपीएस भी ड्रॉप नहीं होते जल्दी। तो इसी के चलते आपको जो है गेमिंग थोड़ी बेटर देखने मिल सकती है। आप यहाँ पे आधा एक घंटा गेमिंग करोगे तो आपको सही से मिल जाएगा परफॉर्मेंस वगैरह। तो वन you six के बाद में जो परफॉर्मेंस है उसमें स्लाइटली आप बूस्ट बोल सकते हो, लेकिन ऐसा बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। अगर आप अंटू स्कोर भी चेक करते हो तो हल्का फुल्का ऊपर नीचे आ सकता है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा फर्क देखने नहीं मिलेगा because की हार्डवेयर तो वही है। तो हार्डवेयर अगर वही है तो यहाँ पे अपडेट में कितना कुछ चेंज कर सकते हैं। और वन you six update के बाद इन्होंने कुछ मेंशन भी नहीं किया ऐसा कि हमने यहाँ पे कुछ काम किया है इसके परफॉर्मेंस के ऊपर वगैरह, क्योंकि अगर ये काम करते तो बिल्कुल चीख चीख के बता देते हैं, अगर ये काम नहीं करेंगे तो कुछ बताते भी नहीं है। तो यहाँ पे कुछ काम हुआ नहीं एक्चुअल में, तो यहाँ पे जो था वैसे कुछ है, लेकिन यहाँ पे गेमिंग अभी फिलहाल के लिए ठीक ठाक हो जाएगी जब तक यहाँ पे सर्दियों का मौसम है, बाद में भी आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है। वैसे भी एक्सिनोस साथ में गेमिंग उतनी बेटर होती नहीं है, लेकिन फिर भी अगर करना चाहते हो तो ठीक ठाक कर सकते हो कुछ समय के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं बैटरी बैकअप के बारे में। तो बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि अभी S twenty one F E Exynos वाले वेरिएंट का बैकअप कैसे मिल रहा है after one U I six update के बाद में, क्या इसमें कोई इंप्रूवमेंट है, बैटरी बैकअप इंक्रीज हुआ है या फिर अभी बैटरी जल्दी जल्दी ड्रेन हो जाती है। कुछ लोगों ने कमेंट्स किया कि अपडेट के बाद में बैटरी बहुत सही मिल रही है, कमाल की मिल रही है, बैटरी जल्दी नहीं उतरती। कुछ लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि बैटरी बहुत जल्दी जल्दी ड्रेन हो जाती है, बैकअप बहुत ही वर्स्ट मिल रहा है वन you I six update के बाद भी। तो इसके पीछे क्या है असलियत? तो जो मेरा एक्सपीरियंस है इसके बैटरी बैकअप को लेकर के पिछले चार से पाँच दिनों के अंदर मैं आपको क्लियरली एक्सप्लेन करूंगा। तो भाई देखो, पहली बात तो इसमें कोई भी चार्जिंग का बग नहीं है। कई बार होता है कि बड़ी अपडेट आने के बाद में चार्जिंग स्लो हो जाती है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी आपको ऐसी दिक्कत देखने नहीं मिलती। चार्जिंग बिल्कुल एक्यूरेट है पंद्रह वाट से और पच्चीस वाट के साथ भी। लेकिन हम बात करते हैं बैटरी बैकअप के बारे में, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा ऑब्जर्व किया कि जो ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है वो थोड़ा जल्दी बैटरी ड्रेन कर देता है, यानी कि इसका बैकअप इतना इंक्रीज नहीं हुआ है। लेकिन जो एक्सिनोस है इसमें आपको थोड़ा बेटर बैटरी बैकअप मिल रहा है। अब मुझे नहीं पता कैसे मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे मैंने इसमें यूट्यूब चेक किया, यानी यूट्यूब के वीडियो टेस्ट किए, मैंने इसमें इंस्टाग्राम भी प्ले किया, दोनों बिल्कुल सेम प्ले किया, बिल्कुल सेम सेटिंग के ऊपर, बिल्कुल वाईफाई के साथ भी और यहाँ पे डाटा के साथ भी। तो जल्दी बैटरी ड्रेन करता है ट्रिपल एट वाला वेरिएंट, जबकि एक्सिनोस में आपको कम यहाँ पे बैटरी ड्रेन देखने मिल रहा है यूज करने के टाइम पे, यानी कि ये थोड़ा बेटर चल रहा है वन you I six के बाद में, ऐसे मैंने ऑब्जर्व किया है। तो मैंने एक्सिनोस वाले वेरिएंट को वाईफाई के साथ भी यूज किया, wifi plus one twenty hertz और five G plus one twenty hertz, तो बेटर बैकअप मुझे मिला है वाईफाई के साथ में। तो लगभग यहाँ पे मुझे साढ़े पाँच से पौने छह घंटे के बीच का मिला स्क्रीन ऑन टाइम वाईफाई के साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर। लेकिन जब भी मैं इसको फाइव जी के साथ यूज कर रहा था तो यहाँ पे मुझे बैकअप उसका थोड़ा कम मिला, यानी कि साढ़े चार से पाँच या फिर साढ़े पाँच घंटे के बीच में ऐसे मिक्स यूज के साथ में मुझे बैकअप मिला है। यानी कि फाइव जी के ऊपर थोड़ा बैकअप कम मिलता है और वाईफाई के साथ में थोड़ा बैकअप बेटर आपको मिल जाता है। तो ये डिपेंड करेगा कि आप फोन को कैसे कैसे यूज करते हो, लेकिन ट्रिपल एट के मुकाबले में थोड़ा बैकअप तो बेटर मिल रहा है एक्सिनोस वाले वेरिएंट के अंदर। अभी मैं इसका बिल्कुल डिटेल में साथ में टेस्ट करूंगा, यहाँ पे बैटरी ड्रेनिंग का और हीटिंग का भी, वो आपको जल्दी वीडियो देखने मिलेगा। तो हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे और देखेंगे भाई किसका बैकअप बहुत अच्छा मिल रहा है, एक्सिनोस वाले वेरिएंट का या फिर ट्रिपल एट का। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैमरा क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पे क्या कुछ इंप्रूवमेंट है या फिर क्या कुछ डाउनग्रेड है। तो भाई देखो, मैंने इसमें कुछ फोटोज क्लिक किए, रियर से फोटो क्लिक किए, फ्रंट से क्लिक किए, पोर्ट्रेट फोटो क्लिक किए, वीडियो रिकॉर्ड किए, तो मुझे यहाँ पे कोई भी ऐसे डाउनग्रेड देखने नहीं मिला है। एक्चुअल में मैंने ट्रिपल एट में देखा था तो यहाँ पे थोड़ा बहुत सेल्फी के अंदर डाउनग्रेड था, लेकिन यहाँ पे जो exynos वाला वेरिएंट है, मुझे यहाँ पे कैमरा क्वालिटी बेटर लग रही है, सेल्फी के साथ भी और रियर के साथ भी कोई दिक्कत मुझे देखने नहीं मिली। हाँ, जो पहले इशू था ऑप्टिमाइजेशन का, जैसे कि यहाँ पे वीडियोस के अंदर या फिर फोटोज में थोड़ा बहुत नॉइज आ रही थी या फिर थोड़ा बहुत यहाँ पे ब्लरीनेस आपको देखने मिलती थी वीडियो के अंदर जूम करने पे या फिर फोटोज के अंदर, तो वो चीज़ आपको अभी भी देखने मिलती है। जो ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है, इसमें जो डिटेलिंग है, शार्पनेस है या फिर जो सैचुरेशन वगैरह वो आपको थोड़ी बेटर देखने मिलती है वीडियो के अंदर भी और फोटोज के अंदर भी। नेक्स्ट टाइम बात करते हैं फाइव स्पीड और नेटवर्क के बारे में। तो भाई देखो, मैंने जियो भी यूज़ किया और साथ ही में एयरटेल भी यूज़ किया, लेकिन बात हम करें जियो के साथ तो यहाँ पे स्पीड बहुत ही अच्छा मिल जाता है फाइव के साथ में। वैसे भी अभी वी का सपोर्ट आ चुका है ट्रिपल एट के अंदर भी और exynos के साथ में भी, लेकिन अगर आप यहाँ पे कॉलिंग करते हो फाइव के ऊपर तो यहाँ पे फोर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, क्योंकि अभी ये सपोर्ट कंप्लीटली आपको नहीं मिलता नेटवर्क के ऊपर। ये जैसे सपोर्ट आएगा तो आप यहाँ पे फाइव के ऊपर भी कॉल कर सकते हो वी का यूज करके, जो कि आपको सपोर्ट अभी मिल चुका है। फाइव का भी स्पीड बिल्कुल सही मिलता है, कोई दिक्कत नहीं आती। ये डिपेंड करता है कि आप इंडोर हो या फिर आउटडोर हो, तो वैसे आपको स्पीड मिलेगा और आपके एरिया में कैसे फाइव परफॉर्म कर रहा है ये सब कुछ उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पे फाइव का स्पीड कोई दिक्कत नहीं, सही मिल रहा है वन या सिक्स के बाद में। नेटवर्क क्वालिटी बिल्कुल फाइन है, कोई दिक्कत नहीं, इंडोर आउटडोर बिल्कुल सही से मुझे कवरेज देखने मिल रही है। और जो बायोमेट्रिक सेंसर है वो बिल्कुल फाइन चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, सही से रजिस्टर भी हो जाता है और साथ में यहाँ पे सही से अनलॉक भी हो जाता है। अगर आप यहाँ पे टफन ग्लास भी लगाते हो तो सही से यहाँ पे रजिस्टर हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। टफन ग्लास के साथ सही से और एक्यूरेटली अनलॉक हो जाता है। बस आपको टच सेंसिटिविटी वाला जो पार्ट होता है, यानी कि जो सेटिंग होती है डिस्प्ले में जाकर के उसको ऑन कर देना है। तो कुल मिलाकर S twenty one F Exynos वाला variant one U six update के बाद में बिल्कुल स्टेबल तरीके से वर्क कर रहा है, कोई आपको ऐसा मेजर सा बग देखने नहीं मिलता और आपको बहुत सारे नए नए फीचर्स भी देखने मिल जाते हैं वन you six के बाद में। आपको इसका अलग से एक नया सा वीडियो मिल जाएगा। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आपको वीडियो में, तब तक के लिए बाय।